पढ़ेंगे पाठ छः, जयशंकर प्रसाद। सबसे पहले हम पढ़ेंगे जयशंकर प्रसाद का जीवन परिचय। जयशंकर प्रसाद का जन्म काशी में अठारह सौ नवासी में एक सुंगनी साहू परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम बाबू देवी प्रसाद था, जो शिक्षा प्रेमी थे। जयशंकर प्रसाद ने अल्प आयु यानी बचपन में ही संस्कृत, उर्दू, फारसी और, और अंग्रेजी का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया था। बचपन से इनकी रुचि साहित्य की ओर थी। इन्होंने इंदु नामक पत्रिका का क्या किया, संपादन किया है। ये जो प्रसाद जी थे वो बहुमुखी प्रतिभा के धनी थे, किंतु साहित्य के क्षेत्र में कवि और नाटककार के रूप में विशेष रूप से प्रसिद्ध रहे हैं। इनका प्रमुख एक ग्रंथ कामायनी है, जिसकी तुलना संसार के सर्वश्रेष्ठ काव्यों में की जाती है। इनकी प्रमुख रचनाएं आंसू, लहर, झरना, कामायनी, ध्रुव स्वामिनी, विशाख, राजश्री, अजात शत्रु, कंकाल, तितली, इरावती, आकाशदीप, प्रतिध्वनि, पुरस्कार, गुंडा आदि इनकी क्या है, प्रमुख रचनाएं हैं। पाठ परिचय, जो प्रस्तुत पाठ है प्रभो, वो क्या जो है किससे लिया गया, इनका कानन कुसुम जो संग्रह है उससे लिया गया है, जिसमें किसकी ईश्वर की स्तुति करके उनकी सर्वव्यापकता, सौंदर्यता और शक्ति शक्तिमता का क्या किया गया है, गुणगान किया गया है। कवि को प्रकृति के प्रत्येक उपादान में ईश्वर का अनंत प्रसार दिखाई देता है, यानी प्रकृति के प्रत्येक उपादान में किसका, ईश्वर का ही रूप दिखाई देता है। अब है कविता प्रभो। विमल इंदु की विशाल किरणें, प्रकाश तेरा बता रही, अनादि तेरी अनंत माया, जगत को लीला दिखा रही। प्रसार तेरी दया का कितना देखना है तो देखो सागर, तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मालाएं गा रही। यानी कि इंदु यानी चंद्रमा, ठीक है, यानी चंद्रमा की जो विशाल किरणें हैं वो किसका प्रकाश बता रही है, ईश्वर का पता बता रही है। यदि ईश्वर को देखना है तो क्या है, चंद्रमा की विशाल किरणें देखो। अनादि यानी जिसके प्रारंभ के बारे में कोई ज्ञात नहीं हो, अनंत यानी जिसका कोई अंत नहीं हो, यानी ईश्वर का जन्म कब हुआ, कब, इसके बारे में किसी को भी ज्ञात नहीं है। अनादि तेरी अनंत माया, यानी तेरी माया क्या है, अनंत है, जिसका कभी कोई अंत नहीं हुआ है। जगत को लीला दिखा रही, संसार को अनेक लीलाएं क्या हो रही है, दिखा रही है।
प्रसार तेरी दया का कितना, ये देखना है तो देखो सागर, यानी तेरी दया का कितना प्रसार है, यदि देखना है तो किसको देखो, समुद्र को देखो। तेरी प्रशंसा का राग प्यारे तरंग मालाएँ गा रही, राग यानी गीत। समुद्र में उठने वाली लहरों की जो ध्वनि है वो क्या कर रही है, ईश्वर की प्रशंसा का, भगवान की प्रशंसा का क्या गा रही है, गीत गा रही। यानी कवि कहना चाहते हैं कि ईश्वर की दया देखनी है, दया देखनी है तो क्या देखो, समुद्र को देखो। और समुद्र में उठने वाली जो लहरें हैं वो क्या कर रही है, उन लहरों की जो ध्वनि है वो क्या कर रही है, ईश्वर की प्रशंसा का क्या गा रही है, गीत गा रही है। तुम्हारा स्मित हो जिसे देख निरखना, वो देख सकता है चंद्रिका को। तुम्हारे हंसने की धुन में नदियां निनाद करती जा रही। स्मित यानी मुस्कान, यदि तुम्हारी मुस्कान निरखना यानी देखना, यदि कोई तुम्हारी मुस्कान देखना चाहता है तो वो किसको देखे, चंद्रिका यानी चांदनी को देखे। तुम्हारे हंसने की धुन में नदियां निनाद करती जा रही है। यदि तुम्हें ईश्वर के हंसने की ध्वनि सुननी है तो क्या देखें, नदियों का जो बहता हुआ पानी है उसकी जो कलकल की आवाज़ है वो किसका आवाज़ है, ईश्वर की ही आवाज़। यानी कहना चाहता है कि जो कवि है वो ये कहना चाहते हैं कि यदि किसी को तुम्हारी मुस्कान देखनी है तो वो किसको देखे, चांदनी को देखे। और यदि तुम्हारे हंसने की ध्वनि सुनना चाहता है तो जो नदी है उसका बहता हुआ जल की जो ध्वनि है वो किसकी है, ईश्वर की ही मुस्कान है। मंदिर की यामिनी में जिसे देखनी देखना हो दीपमाला, तो तारक गण की ज्योति उसका पता अनूठा बता रही है। विशाल मंदिर की यामिनी यानी रात्रि में, यानी रात्रि में विशाल मंदिर की झलक में दीपमालाएं देखनी हो तो जिसे देखनी हो दीपमाला, ठीक है, यानी कि रात्रि में विशाल मंदिर में जिसको दीपमालाएं देखनी हो तो तारागण की ज्योति उसका पता अनोखा बता रही है। आकाश में चमकने वाले जो तारे हैं उनकी जो रोशनी है, वो चमक जो है वो किसका पता बता रही है, ईश्वर का पता बता रही है। प्रभु प्रेम में प्रकाश तुम हो, हे प्रभु तुम क्या हो, प्रेम में क्या हो, एक प्रकाश हो। प्रकृति पद्मनी के अंशुमाली, इस प्रकृति रूपी पद्मनी यानी कमलिनी के क्या हो, अंशुमाली यानी तुम सूर्य हो। असीम उपवन के तुम हो माली, इस सृष्टि के, है ना, ठीक ठीक है। असीम उपवन, उपवन किसके लिए, संपूर्ण संसार के तुम क्या हो, माली हो, यानी तुम ही क्या हो, रक्षक हो इस सृष्टि के। धरा बराबर बता रही, और ये सारा कौन बता रही है, धरती ही क्या बता रही है कि तुम ही इस संसार के क्या हो, माली हो, यानी तुम इस संसार के क्या हो, रक्षक हो। हो तेरी, जो तेरी होवे दया दया निधि, तो पूर्ण होते होता ही है मनोरथ। जो तेरी होवे दया दया निधि तो पूर्ण होता ही है है मनोरथ। यानी कि दया निधि किसके लिए आया? ईश्वर के लिए। यानी ईश्वर की दया यानी कृपा जिस पर हो जाए उसके सारे मनोरथ यानी सारी इच्छाएं क्या हो जाती है? पूर्ण हो जाती है। सभी ये कहते पुकार करके यही आशा दिला रही है, यानी कि जिस पर भी तेरी कृपा हो जाए उसकी सारी आशाएं क्या हो जाती है, इच्छाएं जो है क्या हो जाती है, पूर्ण हो जाती है। और सभी लोग इसी आशा पर जी रहे हैं कि जब भी ईश्वर की कृपा होगी तो उनकी सारी इच्छाएं क्या होगी, पूर्ण हो जाएगी। एक आशा रखे हुए हैं अपने मन में। ये था पार्ट छः।